Hello hello, welcome to AcadHub. आज हम पढ़ने वाले हैं Baal Mahabharat का चैप्टर 12 draupadi swayamwar. जिस समय पांडव एक चक्रा नगरी में ब्राह्मणों के वेश में जीवन बिता रहे थे, पिछले चैप्टर में आपने पढ़ा था ना कि वो एक चक्रा नगरी में सब ब्राह्मणों के वेश में, ऋषि वेश में रहने लग गए थे छुप के। उन्हीं दिनों पांचाल नरेश की कन्या द्रौपदी के स्वयंवर की तैयारियां होने लगीं। अब स्वयंवर क्या होता है कि पहले क्या होता था ना, बहुत सारे लोग इकट्ठे होते थे एक सभा में और या तो कोई शर्त रखी जाती थी या फिर जो भी राजकुमारी होती थी वो माला लेके आती थी और जिसके चाहे गले में माला डाल दे उसी से शादी हो जाती थी। एक चक्रा नगरी के ब्राह्मणों के झुंड पांचाल देश के लिए रवाना हुए। अब क्योंकि देखो वहाँ स्वयंवर हो रहा था तो उस राजा ने सबको बुलाया था, तो एक चक्रा नगरी के भी जो सारे ब्राह्मण थे उनका झुंड भी पांचाल देश के लिए रवाना हो गया। पांडव भी उनके साथ ही हो लिए। अब वो क्योंकि अलग रहते तो पहचाने जाते, इसलिए वो भी ब्राह्मणों के साथ हो लिए। पांचों भाई माता कुंती के साथ किसी कुम्हार की झोपड़ी में आ टिके। आ टिके मतलब वहां उन्होंने विश्राम किया, वहां रुकने लगे। पांचाल देश में भी पांडव ब्राह्मण वेश ही धारण किए रहे। वहां जाके भी उन्होंने वो जो अपना वेश था ना वही रखा ताकि उन्हें कोई भी पहचान न सके। इस कारण कोई उनको पहचान नहीं सका। अब स्वयंवर मंडप में एक बृहदाकार धनुष रखा हुआ था, मतलब बहुत बड़े साइज का, जिसकी डोरी तारों की बनी हुई थी। ऊपर काफी ऊंचाई पर एक सोने की मछली टंगी हुई थी। उसके नीचे एक चमकदार यंत्र बड़े वेग से घूम रहा था। अब देखो मछली ऊपर थी, नीचे एक बर्तन रखा था, जो यंत्र था मतलब वो चमक रहा था और उसमें वो मछली दिख रही थी। वहां धनुष रखा था। तो राजा द्रुपद ने क्या घोषणा की थी कि जो राजकुमार पानी में प्रतिबिंब देखकर, नीचे जो बर्तन रखा था ना बड़ा सा, उसमें पानी भरा हुआ था और जैसे हमने देखा है ना छाया दिखती है पानी में, तो ऐसी जो ऊपर मछली टंगी थी उसकी छाया पानी में दिख रही थी। तो प्रतिबिंब मतलब छाया, तो पानी में देखकर, और धनुष कहाँ चलाना था, ऊपर की तरफ, उस भारी धनुष से तीर चलाकर ऊपर टंगे हुए निशाने मतलब मछली को जो गिरा देगा उसी को द्रौपदी वरमाला पहनाएगी। नीचे एक बड़ा सा बर्तन रखा था जिसमें पानी भरा हुआ था, ऊपर मछली टंगी हुई थी और पानी में देखकर मछली पे निशाना लगाना था। जो ये कर लेगा द्रौपदी की शादी उसी से होगी। इस स्वयंवर के लिए दूर दूर से अनेक वीर आए हुए थे। मंडप में सैकड़ों राजा इकट्ठे हुए थे, जिनमें धृतराष्ट्र के सौ बेटे यानी दुर्योधन, और अंग नरेश कर्ण जो रहता था ना साथ में कर्ण, वो भी था। श्री कृष्ण, शिशुपाल, जरासंध आदि भी शामिल हुए थे। मतलब ये सब आए थे दूर दूर से। दर्शकों की भी भारी भीड़ थी और जो जनता थी वो देखने आई हुई थी। राजकुमार धृष्टद्युम्न, धृष्टद्युम्न कौन था? द्रौपदी का भाई, घोड़े पर सवार होकर आगे आया। उसके पीछे हाथी पर सवार द्रौपदी आई। हाथ में फूलों का हार लिए हुए राजकन्या हाथी से उतरी और सभा में पदार्पण किया। राजकन्या मतलब जो राजा की बेटी थी वो सभा में पदार्पण मतलब आई। राजकुमार धृष्टद्युम्न अपनी बहन का हाथ पकड़कर उसे मंडप के बीच में ले गया। अब राजकुमारी आ गई क्योंकि अब प्रतियोगिता शुरू होने वाली थी। इसके बाद एक एक करके राजकुमार उठते और धनुष पर डोरी चढ़ाते, हारते और अपमानित होकर लौट जाते, क्योंकि वो धनुष इतना भारी था, इतना बड़ा था ना कि कोई उस पर डोरी ही नहीं चढ़ा पा रहा था। चलाने की तो बात ही अलग है। कितने ही सुप्रसिद्ध वीरों को इस तरह मुंह की खानी पड़ी। मुंह की खानी पड़ी मतलब हार के वापस आए। शिशुपाल, जरासंध, शल्य और दुर्योधन जैसे पराक्रमी राजकुमार तक असफल हो गए, मतलब हार गए। जब कर्ण की बारी आई तो सभा में एक लहर सी दौड़ गई, क्योंकि वो भी बहुत बड़ा वो था ना धनुर्धर, जो धनुष बहुत अच्छा चलाता था। सबने सोचा अंग नरेश जरूर सफल हो जाएंगे। अंग नरेश मतलब वहां के राजा। कर्ण ने धनुष उठाकर खड़ा कर दिया, मतलब जो भारी धनुष था ना जिसे कोई उठा भी नहीं पा रहा था, कर्ण ने वो उठा लिया। तान कर प्रत्यंचा भी चढ़ानी शुरू कर दी। अब प्रत्यंचा क्या होती है? वो जो डोरी होती है ना, वो जो बांधते हैं उसको बोलते हैं। डोरी के चढ़ाने में भी बाल भर की ही कसर रह गई थी कि इतने में धनुष का डंडा उसके हाथ से छूट गया। धनुष देखा है ना, वो थोड़ा सा मोड़ के वो टाइट रस्सी बांधनी पड़ती है उसमें, जिसे प्रत्यंचा बोलते हैं, डोरी। तो जब वो बांध रहे थे ना, वो उनके हाथ से एकदम से छूट गया और उछल कर उसके मुंह पर जा लगा। अपनी चोट सहलाता हुआ कर्ण अपनी जगह पर जा बैठा, क्योंकि उसकी इंसल्ट हो गई और वो हार गया, क्योंकि वो डोरी चढ़ा ही नहीं पाया उस पर। इतने में उपस्थित ब्राह्मणों के बीच से एक तरुण उठ खड़ा हुआ। तरुण मतलब एक कम एज का, जैसे होता है ना उन्नीस बीस साल का, ऐसे। ब्राह्मणों की मंडली में ब्राह्मण वेशधारी अर्जुन यूं खड़ा होते देखकर सभा में हलचल मच गई। अब देखो वहां पे लोग अर्जुन को नहीं पहचान पा रहे थे क्योंकि उन्होंने वेश ब्राह्मण का रखा हुआ था। तो सबको लगा कि ये साधु, ये छोटा सा साधु, मतलब ये ये क्या कर लेगा इसमें। लोगों में तरह तरह की चर्चा होने लगी। तब अर्जुन ने धनुष हाथ में लिया, उस पर डोरी चढ़ा दी। उसने धनुष पर तीर चढ़ाया और आश्चर्यचकित लोगों को मुस्कुराते हुए देखा। लोग उसे देख रहे थे। उसने और देरी न करके तुरंत एक के बाद एक पांच बाण उस घूमते हुए चक्र में मारे और हजारों लोगों के देखते देखते निशाना टूटकर नीचे गिर गया। ऊपर जो मछली थी ना, वो भी कंटिन्यू घूम रही थी।
तो उन्होंने क्या किया, पानी में देख के ही और एक साथ पांच मारे और जो कि सीधे मछली में ही लगे और वो नीचे गिर गई। सभा में कोलाहल मच गया। कोलाहल मतलब शोर मच गया कि भाई ये क्या था, ये कौन था इतना वीर जिसने ये कांड कर दिया। बाजे बज उठे क्योंकि वो जीत चुके थे, मतलब द्रौपदी की शादी उनसे होगी। उस समय द्रौपदी, राजकुमारी द्रौपदी की शोभा कुछ अनूठी हो गई। वो आगे बढ़ी और सकुचाते हुए उन्होंने क्या किया, ये देखिए, ये प्रत्यंचा चढ़ा रहे हैं और लोग देख रहे हैं पीछे बैठ के। प्रसन्नता पूर्वक ब्राह्मण वेश में खड़े अर्जुन को वरमाला पहना दी। ठीक है, माता को ये समाचार सुनाने के लिए युधिष्ठिर, नकुल और सहदेव तीनों भाई मंडप से उठकर चले गए। अब क्योंकि शादी हो गई तो फटाफट से क्या किया उन्होंने कि हम जा रहे हैं कुंती माता को बताने। परंतु भीम नहीं गया। उसे भय था कि निराश राजकुमार कहीं अर्जुन को कुछ कर न बैठे। अब क्योंकि देखो बड़े बड़े राजा आए हुए थे, दूर दूर से अलग अलग देशों के राजा थे, और वो कहाँ ब्राह्मण, तो उनको गुस्सा नहीं आएगा कि बताओ ये तो एक पंडित होके ऐसे ब्राह्मण का वेशधारी है, ऋषि है, ये क्या करेगा इसने, और हम सब हार गए, तो गुस्से में कहीं कुछ करने बैठे। तो भीमसेन का अनुमान ठीक ही निकला, उसने जो सोचा था वो बिल्कुल सही था। राजकुमार राजकुमारों में बड़ी हलचल मच गई, उन्होंने शोर मचाया, राजकुमारों का जोश बढ़ता गया। ऐसा प्रतीत हुआ कि भारी विप्लव मच जाएगा, जैसे देखा ना दंगा हो जाता है कहीं पे, वो शोर शराबा, मारो पीटो, ये हाल हो गया। ये हाल देखकर श्री कृष्ण, बलराम और कुछ राजा विप्लव मचाने वाले राजकुमारों को समझाने लगे कि देखो शोर मत मचाओ, एक जो प्रतियोगिता थी जीता तो वो ही है। वो समझाते रहे और इसी बीच भीम और अर्जुन द्रौपदी को साथ लेकर कुम्हार की कुटिया की ओर चल दिए। मतलब वो वहां से शादी करके विदा करा लाए। जब भीम और अर्जुन द्रौपदी को साथ लेकर सभा से जाने लगे तो द्रुपद का पुत्र जो था धृष्टद्युम्न, जो था ना उसका भाई, उसने क्या किया, वो पीछे पीछे उनके साथ हो लिया। कुम्हार की कुटिया में उसने जो देखा उससे उसके आश्चर्य की सीमा न रही। वो तुरंत लौट आया और अपने पिता से बोला, पिताजी मुझे तो ऐसा लगता है कि ये लोग कहीं पांडव न हो। बहन द्रौपदी उस युवक की मृगछाला पकड़े जब जाने लगी तो मैं भी उनके पीछे हो लिया। वो एक कुम्हार की झोपड़ी में जा पहुंचे। वहां अग्निशिखा की भांति एक तेजस्वी बैठी हुई थी और जो बातें हुई उनसे मुझे विश्वास हो गया है कि वो देवी कुंती ही होनी चाहिए। अब जो थे सबको यही पता था कि पांडव मारे गए हैं और कुंती भी मारी गई है, लेकिन जब वो पीछे पीछे गया तो एक तो उनका तेज, वो इतने वीर थे ना कि उनकी वो वीरता छुप ही नहीं सकती थी, जैसे ये अर्जुन ने किया। तो जब जो काम राजा नहीं कर पा रहे थे वो उसने कर दिया, तो कोई नॉर्मल इंसान तो वो हो नहीं सकता, कुछ ना कुछ तो बात थी ना, इसलिए वो पीछा करने गए। वहां देखा कि पांच लोग और टोटल पांच लोग थे, एक साथ में उनकी माँ भी थी, तो वो पहचान गया कि हो न हो ये पांडव ही हैं।
तब राजा द्रुपद के बुलावा भेजने पर पांचों भाई माता कुंती और द्रौपदी को साथ लेकर राजभवन पहुंच गए। युधिष्ठिर ने राजा को अपना सही परिचय दे दिया। उन्होंने एकदम सही सही बात बता दी। ये जानकर कि ये पांडव हैं, राजा द्रुपद फूले न समाये, मतलब वो बहुत ही खुश हो गए। उनकी इच्छा पूरी हुई। महाबली अर्जुन मेरी बेटी के पति हो गए हैं, तो फिर द्रोणाचार्य की शत्रुता की मुझे चिंता नहीं रही। उन्हें इतनी खुशी हुई कि ये महाबली इतना वीर इंसान अर्जुन मेरी बेटी का पति हो गया है, तो अब द्रोणाचार्य से जो हमारी जो दुश्मनी चल रही थी उसकी मुझे कोई टेंशन नहीं है। ये विचार कर उन्होंने संतोष की सांस ली, वो खुश हो गए। अब तो माँ की आज्ञा और सबकी सम्मति से द्रौपदी के साथ पांचों पांडवों का विवाह हो गया। अब वहाँ माँ की आज्ञा और सबकी सहमति, मतलब सबकी हामी के बाद सबने हाँ कर दिया, द्रौपदी की शादी पांचों पांडवों के साथ हो गई। तो ये था द्रौपदी का विवाह। अगर आपको चैप्टर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले चैप्टर में, तब तक के लिए बाय बाय।